Hello friends, welcome back to IBLIB Education. Friend, जैसा कि हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था कि आज की हमारी जो क्लास होगी वो होगी टेस्ट पेपर पे। मतलब कि हमने अभी तक जो भी चीज़ें पढ़ी हैं like matter, state of matter या inter conversion of state of matter, इन सभी से रिलेटेड आज हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की क्लास। देखते हैं हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है। तो यहाँ स्क्रीन पे आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, when hot air balloon is heated the air inside it. यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से हमें करेक्ट आंसर जो है वो सिलेक्ट करना है। तो हमें पता है कि जब भी, भी हम किसी चीज़ को हीट एनर्जी सप्लाई करते हैं तो उसका क्या होता है कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो इंक्रीज हो जाता है। और काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होने का मतलब ये हुआ कि जो पार्टिकल्स हैं, जो मैटर के जो पार्टिकल्स हैं उसका जो मोमेंट है वो क्या होगा, वो भी इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि हॉट एयर बलून को हीट किया जा रहा है, मतलब कि जो एयर के पार्टिकल्स हैं उसको भी हीट एनर्जी सप्लाई की जा रही है। तो जो एयर के पार्टिकल्स हैं जब उनको हीट एनर्जी सप्लाई की जाएगी तो उनकी भी काइनेटिक एनर्जी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। और काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होने की वजह से एयर के जो पार्टिकल्स हैं वो स्प्रेड, स्प्रेड आउट हो जाएंगे। ठीक है, जिसकी वजह से अगर बलून में एयर पार्टिकल्स हैं वो स्प्रेड आउट हो रहे हैं तो बलून जाहिर सी बात है कि वो एक्सपेंड करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा हमारा वो होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी जो है हमारा वो क्या है, करेक्ट आंसर है। ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, if an ice cube is left out in room it will change from one state of matter to another, which is the correct order of state of matter that the ice cube will go through. ठीक है, तो यहाँ पे आइस क्यूब है उसको रूम में रख दिया गया है। आपने देखा होगा कि जब भी हम आइस को रूम टेम्परेचर पे या फिर रूम में रूम में रख देते हैं तो क्या होता है कि आइस जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और अभी इसी वाटर को अगर हम हीट सप्लाई करें तो ये वाटर जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर में। ठीक है, तो यहाँ पे जो आइस है वो सॉलिड स्टेट में था, फिर हमने उसको रूम में रखा तो उसकी किस स्टेट में आ गया, वो लिक्विड स्टेट में आ गया। फिर लिक्विड स्टेट से हमने फिर इसको हीट सप्लाई किया तो ये किस स्टेट में चला गया, गैसियस स्टेट में। तो जो करेक्ट ऑर्डर जो है वो है सॉलिड लिक्विड देन गैस का। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है option D, solid liquid gas. ठीक है, अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not an example of matter. इन सारे जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो मैटर का एग्जाम्पल नहीं है। तो मैटर के लिए हमें पता है क्या कंडीशन होना चाहिए कि मैटर के पास मास होता है, दूसरा मैटर जो है वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, और थर्ड जो कंडीशन थी वो क्या था, मैटर को हम अपने सेंसेस के थ्रू परसीव कर सकते हैं। तो इसमें जो सन है, सन का मास होता है, ठीक है, सबको पता है कि सन जो है उसका मास होता है, ठीक। तो अगर इसका मास है तो जाहिर सी बात है कि ये भी मैटर है, ठीक। अब देखेंगे एयर के बारे में बात करें तो एयर के पास भी मास होता है। हमने एयर वाला एक्सपेरिमेंट करके देखा था कि एयर को अगर हम बलून में फिल करें तो क्या होता है कि बलून की जो साइज है वो इंक्रीज हो जाती है। इसका मतलब कि जो एयर है वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ठीक है। तो एयर में भी मैटर की सारी जो कंडीशंस होती हैं हम एयर में देख सकते हैं कि एयर के पास मास होता है, एयर जो है वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है और एयर को हम अपने सेंसेस के थ्रू परसीव भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऑप्शन सी की। तो ऑप्शन सी में है स्नो। स्नो का जो है उसका भी मास होता है, वो भी स्पेस ऑक्यूपाई करता है और स्नो को भी हम अपने सेंसेस के थ्रू परसीव कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें हम ऑप्शन डी की, तो क्या हम थॉट्स को मेजर कर सकते हैं कि उसका मास जो है वो कितना है, या फिर ये हम बता सकते हैं कि जो थॉट्स है वो कितना स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है? नहीं बता सकते। अगर मैं आपको बोलूँ कि थॉट्स को टेबल पे रखना है तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन डी है वो है करेक्ट आंसर, ठीक है। जो थॉट्स है वो मैटर की कैटेगरी में नहीं आता। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, zigzag movement of the solute particles in a solution is known as. हमें पता है जो पार्टिकल्स का जो जिग जैग मोशन होता है वो किस मोशन में आता है, ब्राउनियन मोशन में। ब्राउनियन मोशन इसको क्यों नाम दिया गया था? क्योंकि इसको सबसे पहले रॉबर्ट ब्राउन ने ऑब्जर्व किया था, तो इसलिए उनके नाम पे इस मोशन को हमने ब्राउनियन मोशन नाम दे दिया था, ठीक है। अब देखते हैं हमारा next question, freezing and are opposite process. यहाँ पे स्पेस दिया गया है तो यहाँ पे क्या होगा, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। फ्रीजिंग के प्रोसेस में क्या होता है कि जो लिक्विड है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सॉलिड में, ठीक है, यही होता है ना। लेकिन इसका अपोजिट प्रोसेस क्या होगा, सॉलिड कन्वर्ट होगा लिक्विड में, ठीक है। तो यहाँ पे सॉलिड का कन्वर्जन हो रहा है लिक्विड में, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते थे, मेल्टिंग कहते थे, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Sheila made a cup of tea for herself, but her phone rang and she started talking on the phone. In the meanwhile, she covered her mug of tea with a lid. After 10 minutes, she removed the lid to drink tea. She observed small water of water droplets on the inner side of lid. Now, which process is shown in the above paragraph? इसमें क्या होता है, शीला ने चाय बनाई, ठीक है, और फिर उसको कॉल आ जाती है, वो चली जाती है, लेकिन इस, उसने क्या किया कि इस कप को लीड से कवर कर दिया, ठीक है, लीड से उसने कवर कर दिया इस कप को, ठीक है। दस मिनट बाद आती है, वो लीड हटाकर देखती है तो इस पे छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स देखती है। वो इस लीड पे क्या देखती है, वाटर ड्रॉपलेट्स देखती है, ठीक है। तो जो ये वाटर ड्रॉपलेट्स है वो उसमें क्या होता है कि जो चाय है उससे निकलने वाला जो वेपर है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। वेपर जो है वो वाटर में कन्वर्ट हुआ और वेपर जो है वो गैसियस स्टेट में होता है, वाटर जो होता है वो लिक्विड स्टेट में होता है। तो गैस का लिक्विड में कन्वर्ट होना क्या है, गैस का लिक्विड में कन्वर्ट होना कंडेंसेशन का प्रोसेस है, तो इसलिए ऑप्शन डी इसमें करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, what are the three stage of water cycle. Water cycle का तीन स्टेज जो है वो कौन-कौन सा है? तो वाटर साइकिल में क्या होता है कि जो, अम, नदियों या महासागरों का जो पानी होता है वो सन से आने वाली हीट की वजह से इवापोरेट होता है, ठीक है। इवापोरेट होने के बाद कुछ देर बाद वो जब ठंडा होता है तो छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है और वो वाटर ड्रॉपलेट्स जो है उसमें क्या प्रोसेस होता है, अगर छोटे-छोटे जो वेपर जो है वो वा-, वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब कि लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, तो वो जो प्रोसेस होगा वो कंडेंसेशन का होगा। और वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होने के बाद जो है, अ, बादल में वो कन्वर्ट हो जाता है वो वाटर ड्रॉपलेट, और बादल में कन्वर्ट होने के बाद फिर उससे बारिश, ओला या फिर बर्फ गिरता है, ठीक है। तो बारिश, ओला या फिर, या फिर जो बर्फ है वो है प्रेसिपिटेट, ठीक है। तो इसमें तीन प्रोसेस इन्वॉल्व हो रही है, पहले इवापोरेशन हो रहा है, फिर कंडेंसेशन हो रहा है, और फिर बारिश, ओला या बर्फ का गिरना जो है वो प्रेसिपिटेशन होता है। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब, water can become all three states of matter, is the statement is true और फॉल्स। मतलब कि वाटर जो है वो तीनों स्टेट में रह सकता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस में। ये स्टेटमेंट सही है या गलत? तो हम सभी को पता है कि वाटर जो है उसे हम आइस भी बना सकते हैं और वाटर को हम वेपराइज भी कर सकते हैं। तो इसमें जो वाटर है वो लिक्विड फॉर्म में है, आइस बनाया तो सॉलिड स्टेट में आया और वेपराइज किया तो गैसियस स्टेट में आया। तो इस तरह से वाटर जो है वो तीनों स्टेट में देखा जा सकता है। तो इसलिए जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखते हैं, Which one is not a property of fluid? तो इट हैज मास, ये तो फ्लूइड की प्रॉपर्टी है। सेकंड दिया हुआ है it has a definite shape. क्या फ्लूइड की जो शेप होती है वो डेफिनेट होती है? नहीं होती। क्यों? क्योंकि फ्लूइड को जिस भी पॉट में रखा जाता है वो उसका शेप ले लेता है। लाइक अगर हम इसको ग्लास में रखें तो उसका ग्लास का शेप ले लेगा, अगर हम प्लेट में रखें तो ये प्लेट का शेप ले लेगा, या फिर किसी भी पॉट में हम रखें तो फ्लूइड जो होता है वो उसका शेप ले लेता है। तो इसलिए जो फ्लूइड होता है उसका डेफिनेट शेप नहीं होता। तो जो रॉन्ग, जो करेक्ट आंसर है इसमें ऑप्शन बी है। ये जो है वो फ्लूइड की प्रॉपर्टी नहीं है। ठीक है, फ्लूइड जो है वो फ्लो कर सकता है और फ्लूइड को हम देख भी सकते हैं। ये सारी प्रॉपर्टी फ्लूइड की है, बट ये वाली जो प्रॉपर्टी है ऑप्शन बी वो फ्लूइड की प्रॉपर्टी नहीं है। फ्लूइड की जो शेप होती है वो डेफिनेट नहीं होती। ठीक है, दूसरा देखते हैं, particles of matter are stationary, vibrating in one position, in continuous motion, rotating about an axis. इसमें से कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट होगा? जैसा कि हमने नेचर ऑफ मैटर या काइनेटिक थ्योरी ऑफ मैटर में हमने पढ़ा था कि जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के वो कॉन्टिन्यूसली मूव कर रहे होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। What state of matter is rain? सबको पता है कि रेन जो है वो लिक्विड फॉर्म में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है। Which of the following is property of diffusion? Diffusion में क्या होता है, डिफ्यूजन की प्रोसेस में हम दो, दो सब्सटेंस को इंटरमिक्स करते थे। ठीक है, क्यों? क्योंकि यूनिफॉर्म सॉल्यूशन हमें निकालना होता था उसका। तो इसमें जो डिफ्यूजन में जो होता है कि जो सॉलिड में जो डिफ्यूजन का जो प्रोसेस होता है वो स्लो होता है इन कंपैरिजन टू लिक्विड और गैस। लेकिन लिक्विड में सॉलिड के कंपैरिजन में फास्ट होता है बट गैस के कंपैरिजन में स्लो होता है। लेकिन अगर देखा जाए सॉलिड, लिक्विड और गैस में, तो गैस में सबसे ज़्यादा जो डिफ्यूजन का प्रोसेस होता है वो फास्ट होता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अब। Kinetic theory of matter states that solids can only become liquid. ऐसा नहीं है, जो काइनेटिक थ्योरी है उसमें ऐसा कहीं नहीं लिखा कि जो सॉलिड जो है वो सिर्फ लिक्विड में ही कन्वर्ट हो सकता है, गैसियस स्टेट में नहीं। तो आंसर ए तो, ऑप्शन ए तो नहीं होगा इसमें। ठीक है, सेकंड जो ऑप्शन है particles in object are always moving. ठीक है, तो हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ मैटर में पढ़ा था कि जो मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कॉन्टिन्यूसली क्या करते हैं, मूव करते हैं। तो इसलिए जो इसमें करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। ठीक है, यहाँ ऑप्शन सी में लिखा है solids can not can condense to liquid. Condensation के लिए क्या, क्या कंडीशन थी? कंडेंसेशन के लिए कंडीशन थी कि जो वेपर है वो लिक्विड में कन्वर्ट होगा।
ठीक है। और वेपर किस फॉर्म में होता है, गैस में होता है ना, तो गैस का लिक्विड में कन्वर्जन होगा तब कंडेंसेशन होगा, सॉलिड कैसे कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो गलत है, तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आ रहा है वो ऑप्शन बी का है। नेक्स्ट देखते हैं, chair, table and air are example of matter, solid, gas, none of the above. Chair, table और एयर जो है वो, चेयर और टेबल तो इसमें सॉलिड स्टेट में है, बट जो एयर है वो किसमें है, गैसियस स्टेट में है। तो सिर्फ सॉलिड को टिक करना सही नहीं होगा, सिर्फ गैसेस को अगर हम टिक कर रहे हैं तो वो भी सही आंसर नहीं होगा। लेकिन अगर हम मैटर को टिक करें तो मैटर में ये दोनों कैटेगरी आ जाएगी, मतलब सॉलिड और गैस दोनों की कैटेगरी मैटर में आ जाएगी। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, मैटर। नेक्स्ट देखते हैं, which state of matter has tightly packed molecules. हमने जैसा कि पहले ही पढ़ा हुआ है कि जो सॉलिड होते हैं उसमें जो पार्टिकल्स होते हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है बहुत स्ट्रांग होता है, उनके बीच में इंटर पार्टिकल स्पेस नहीं होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। तो इस वजह से जो, अ, सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखते हैं, molecules have energy and space यहाँ पे दिया हुआ है, और स्टॉप मूविंग। मॉलिक्यूल्स के पास एनर्जी होती है, ठीक है, और हमने पढ़ा है जो मा-, मा-, पार्टिकल्स के नेचर में हमने पढ़ा है कि जो म-, मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यू मूव कर रहे होते हैं, वो कभी रुकते नहीं है, हमेशा ऑलवेज वो मूव कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, matter changes state when energy is added और removed, energy is removed and there is no energy, energy is added. तो मैटर जब स्टेट चेंज करता है तो हमने देखा था प्रीवियस, अ, एक्सपेरिमेंट में कि जब हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो हम हीट सप्लाई कर रहे थे तो देख रहे थे जो सॉलिड है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, फिर हमने हीट सप्लाई किया तो जो लिक्विड जो है वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है। लेकिन इसके अपोजिट अगर हम देखें तो जब हम उसमें से हीट रिमूव कर रहे थे, गैस से अगर हीट रिमूव कर रहे थे तो जो गैस है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा था और लिक्विड जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा था, सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा था अगर हम गैस, अ, सॉरी जो जब हम हीट एनर्जी को रिमूव कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है option A, energy is added और रिमूव्ड। हीट एनर्जी सप्लाई करेंगे या फिर उसमें से हीट एनर्जी रिमूव करेंगे तो जो मैटर जो है वो स्टेट अपना चेंज करता है, ठीक है।
तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। हमने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, मैटर, स्टेट ऑफ मैटर या inter conversion of state of matter थे, उतने सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। एग्जाम में अक्सर ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मिल।